सन 1974 और 1976 में नासा तथा जर्मन एरोस्पेस सेंटर के द्वारा दो यान हीलियोस फ़स्ट और हीलियोस सेकेंड लॉंच किये गई ये दोनों ऐसे यान थे जो सूरिय के नजदीक जाकर उसका अध्यन करने वाले थे इन दोनों प्रोब्स ने करीब एक दसक तक सूरिय को ओर्विट किया पारकर सोलर प्रोब्स से पहले तक सूरिय के सबसे नजदीक जाने का रिकोर्ड भी हीलियोस टू के ही नाम था यानि हीलियोस 2 ऐसा पहला यान था जिसने सबसे पहले सूरिये से करीब 44 मिलियन किलोमिटर की दूरी पर रहकर सूरिये का अध्यन किया लेकिन अब लगबग 45 सालों के बाद जब एस्ट्रोनोमस के द्वारा हीलियोस प्रोब से प्राप्त डेटा को री एक्जामिन किया गया तो सूरिये के कुछ नए रहष्यों का पता चला जो आने वाले समय में सूरिये के सबसे बड़े रहष्य कोरोना के हाई टेंपरेचर पर से परदा उठा सकता है स्वागत है आप सभी का रहष्य टीवी में और मैं हूँ कुल्दी तो चलिए सुरू करते हैं हमारे सोर मंडल का एक मातर तारा सूरिये स्पेस में लगातार गरम आविशित कणों को रिलीज करता रहता है जिसे हम सोलर विंड के नाम से जानते हैं हलंकि आज तक हम सोलर विंड के ओरिजन्स और इंपेक्ट को भी पूरी तरह से नहीं समझ पाए थे कि इसमें एक और मिश्टरी एड हो गई दरसल जनरल ओफ जियो फिजिकल रिसर्च के फरवरी 2019 के अंक में छपी एक न्यूज के मुताबित प्रतेक एक या दो घंटे में सोलर विंड में अंतरनहित प्लाजमा एपरत्यासित रूप से काफी गर्म और डेंस हो जाता है ये प्लाजमा तीवर गती के साथ सूरिय से बाहर की और निकलता है तथा सोलर विंड के साथ पूरे स्पेस में फैल जाता है ओफिशिली रूप से इन सोलर विंड को पीरियोडिक डेंसिटी स्ट्रक्चर के रूप में जाना जाता है लेकिन एस्ट्रोनोमर्स इनके लिए दैब बलोब्स निकनेम का यूज करते है क्योंकि ये प्लाजमा किसी लावा लैप में बलोब्स की तरह ही दिखाई देता है हालनकि एस्ट्रोनोमर्स इन बलोब्स के बारे में करीब दो दसकों से जानते थे लेकिन फिर भी इनका उदगम और इमपेक्ट आज तक रहसे ही बना हुआ था यानि ये बिल्कुल वैसा ही था जैसे बलैक होल की सेडो की इमेज सामने आने से पहले हम बलैक होल्स के बारे में जानते तो थे की बलैक होल्स होते हैं लेकिन हमारे पास उनका कोई प्रोपर एविडेंस मौजूद नहीं था लेकिन हाल ही में एस्ट्रोनोमर को इन सोलर ब्लोब्स के बारे में तब पता चला जब ब्लोब्स की एक सरंखला ने अर्थ के मैगनेटिक फिल्ड जिसे मैगनेटो स्पेर भी कहा जाता है उसे डिस्टर्ब करके सैटलाइट और कम्यूकेशन सिगनल्स को बुरी तरह प्रभा ने हीलियोस प्रोब्स के डेटा को नए सिरे से एनलाइसिस करना सुरू किया क्योंकि सोध करताओं को उम्मीद थी कि अगर सोलर ब्लोब्स जैसी कोई चीज होती है तो एनकाउंटर के दोरान इन विसाल लावा लेंब ब्लोब्स ने दोनों सोलर प्रोब्स में से किसी एक स प्रभावित जरूर किया होगा इसलिए एस्टोनोमर इस डेटा में एक खास पैटरन की तलास करने लगे जो अचानक से गरम प्लाजमा में विस्पोर्ट को दरसाता हो या अत्यदिक डैंस प्लाजमा की और इसारा कर रहा हो इस एनलाइसिस के बाद सोध करताओं को पांच ऐसे इन्स्टेंसेज मिले जो उनकी खोज के अनुरूप थे जब इनका डीपली एनलाइसिस किया गया तो ये कंफर्म हुआ कि सूरिय से निकलते हुए प्लाजमा की ये स्रंखला एविस्वसनी रूप से बहुत अधिक गरम हो जाती है इनका टेंपरेचर सामानी सोलर विं सूरिय में निकलते रहते हैं यहां तक कि जब सूरिय पर एक्सप्लोजी सोलर स्टोंच नहीं भी आते हैं यानी एक क्वाइٹ स्पेस वेदर डे होता है तब बी सूरियจะ की कोरोणा से मेकसिमम हर 90 मिनट में ये विसाल ब्लोबस एजेक्ट होते रहते हैं। सोलर ब्लोब्स प्रत्वी के कंपेरिजन में करीब 50 से लेकर 500 गुना तक बड़े होते हैं और सोलर विंड की हेल्फ से अंत्रिक्स में फैलते हुए अपने आकार को लगातार बढ़ाते रहते हैं ये solar blobs सामाने solar wind की तुलना में बहुत अधिक dance होते हैं यानि अगर solar wind की तुलना पानी से की जाए तो solar blobs पारे की तरह dance होंगे हाल ही में जब इन blobs ने प्रत्वी की magnetic field को प्रभावित करके astronomers का ध्यान अपनी और आकरसित किया तो astronomers ने प्रत्वी की magnetic field की reading collect की जब इनका analysis किया गया तो पता चला कि जब सूरिय से निकले plasma के ये विसाल blobs अर्थ के magnetic field के पास पहुँचते हैं तो इन में इतनी ताकत होती है कि ये अर्थ के magnetic field को भी compress कर देते हैं और satellite तथा everyday communication signals को कई मिनट से लेकर कई घंटों तक प्रभावित करते हैं magnetic field से ली गई reading के आधार पर astronomers ये संभावना जता रहे हैं कि जिस तरह सन के magnetic field के तूटने और recombine होने पर plasma के massive blast की वज़े से solar storms बनते हैं हो सकता है उसी तरह solar blobs का निर्माण भी एक ही तरह के explosion से होता हो अब इन blobs का कोरोना के temperature में कितना योगदान है और ये other space object को कैसे प्रभावित करते हैं इस बात का खुलासा तो अब पारकर solar probe ही कर सकता है क्योंकि पारकर solar probe 4 अप्रेल 2019 को सूरिय के सबसे निकटतम यानि 24 मिलियन किलोमेटर की दूरी से होकर गुजरा था ऐसे में पारकर solar probe को इन solar blobs का सामना जरूर करना पड़ा होगा 10 अप्रेल को पारकर solar probe का solar encounter खतम हो चुका है यानि अब इस यान का एक बार फिर प्रत्वी से संपर्क इस्थापित हो गया है ऐसे में अब जल्दी ही हमें पारकर solar probe से solar encounter के दोरान record किया गया डेटा प्राप्त होने लगेगा ऐसे में पूरी scientist community पारकर solar probe से आने वाले डेटा को लेकर खासी उत्साहित दिख रही है क्योंकि उन्हें उम्मीद है कि इस डेटा की help से वो solar blobs के origins और impact के बारे में और अधिक जान पाएंगे तो बस अब इंतजार है पारकर solar probe से डेटा के डाउनलोड होने का ताकि हम सूर्य को और अधिक नजदीक से जान सकें तो बस आज के लिए इतना ही मैं मिलता हूँ आपसे अगले सनिवार श्याम 6 बजे एक नई रहश्य के साथ तब तक के लिए खुश रहें मस्त रहें हस्ते रहें भगवान करें आप सभी का दिन सुब हो